पंजाब के हालात पहले ही विगड़ रहे हैं वहीं अब लुध्याना की पास कमिशनर ओफिस के नस्दीक कुड़ादान में खाकी रंग की टोपिया मिली हैं अब ये खाकी रंग की टोपिया किसी पुलिस करमचारी की है या नहीं ये बड़ा सवाल है बतादे की अक्सर अपराद के कई मामलों में अपरादी पुलिस की वर्दी का भी गुरेज नहीं करते इस कारण ये मामला गंभीर है सिद्धु मूसेवाला हत्यकांड में भी पकड़े गए आरोपियों ने कबूल किया है कि जब वह फॉर्चिउनर से मनसा अवैद अध्यार लेकर जा रहे थे तो उन्होंने कार में दो पुलिस की वर्दिया भी रखी थी आरोपिय ने मूसेवाला को फरजी एंकाउंटर में मानना था लेकिन गंभीर जादा होने के कारण आखिर में योजना बदल दी गई थी इस कारण खुड़ादान से मिली खाकी रंग की टोपियों को जिला पुलिस हलके में नहीं ले सकती मामला संदिक्द होने की वज़े से यह भी है कि कोई भी पुलिस करमचारी कभी अपनी वर्दी के साथ टोपी को खुड़ेदान में नहीं फेक सकता अगर इस तरह खुड़ेदान में टोपी फेकी जाती है तो यह बड़ा अपराध है वही पुलिस कमिशनर दफ्तर में CCTV कैमरे भी लगे हैं जिन से खुलासा हो सकता है कि यह टोपिया किस व्यक्ती ने खुड़ेदान में फेकी है इस तरह पुलिस वर्दी के रंग की टोपियों का लावारिस हालत में खुड़ेदान में मिलने को उचदिकारी भी हलके में नहीं ले सकते क्योंकि आए दिन पंजाब में कहीं ना कहीं बड़ी गटनाई हो रही है कुड़ादान में टोपिय मिलने के मामली में वही मौजूद कुछ पुलिस करमचारियों से भी पूछा तो उन्होंने कहा कि इस तरह से वर्दी के साथ की टोपि कुड़ेदान में मिलना गलत है मौके पर करमचारियों ने खुड़े दान से दो से तीन टोपिया निकाली ये मामना पुलिस के उचदिकारियों के ध्यान में भी आ चुका है